पेट्रोल और डीजल के बढ़ते दामों को लेकर विरोध प्रदर्सन किया उनका कहना है कि लगातार 20 दिनों से केंद्र सरकार ने पेट्रोल और डीजल के दामों को बढ़ा कर देश की जनता का खून चूसने का काम किया है उन्होंने आगे कहा कि आज जब किसानों द्वारा खरी फसल लगाई जा रही है तब नरेंद्र मोदी ने पेट्रोल डीजल का दाम बढ़ा कर किसानों का कमर तोडने का परियास किया है मौके पर अजाइस कुमार सिंग, महस्वरी परसादियादव, संजय चक्रवर्ती, प्रमोज सिंग वेल्डन आदी मौजूद थे लागातार 20 दिनों से नरेंद्र मोदी की भरष्ट तम सरकार ने, भाजपा की केंद्रिय नेत्रुत ने, पेट्रोल यम मनक्राले ने लागातार 20 दिनों से पेट्रोल और डीजल पर महंगाई बहा कर इस देश की जनता का खूंच उसने का काम किया है किसानों को बरबाद करने का काम किया है आज जब की पूरे देश में खरीब की फसल लगाई जा रही है किसान अपनी तयारी कर रहे है नरेंद्र मोदी ने पेट्रोल और डीजल पर लागातार देक्स बढ़ा कर देश की आम जनता और किसानों का कमर तोड़ने का प्रियास जारी रखा है हम लोग का मांग है कि लागातार आपने जो अंतरास्तिय बजार में पेट्रोल और डीजल का मुल कम होने के बाबजूत आप जो लागातार लूट के देश के जनता से उसके जेव से पैसा निकालके किसानों के खलीहानों से पैसा निकालके आपने लूटने का काम किया पिछले छे साल में आपने देश की गरीब जनता आम अबाम का अत्तार लाग करो रूपया आपने लूट कर अपने खजाने में चमा किया उस हिसाब को आप जनता के सामने दीजे और अभीत्पुरत पेट्रोल और डीजल का डाम कम करके खिस्वानों को और इस देश की हम चंता को रहत दीजे अराज मोगी हाँ तेरी सरकार वापसाओ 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 तेरी सरकार नहीं चलेगी नहीं चलेगी नहीं चलेगी तेरी सरकार वापसाओ तेरी सरकार वापसाओ तेरी सरकार वापसाओ तेरी सरकार